हेलो माय डियर वंस, आज इस video में बात करूंगी self hypnosis के बारे में। लोग अक्सर मुझसे पूछते हैं कि खुद को कैसे हम हिप्नोटाइज कर सकते हैं और कैसे अपने मन में वो पॉजिटिव सजेशंस दे सकते हैं जो हम अपनी लाइफ में चाहते हैं। तो मैं आज आपको पांच ऐसी टेक्निक्स बताऊंगी जिससे आप घर बैठे ही खुद को हिप्नोसिस स्टेट में पहुंचा सकते हैं और फिर आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो भी सजेशन देंगे आपका सबकॉन्शियस माइंड उसे बहुत ही आसानी से एक्सेप्ट कर लेगा और आप अपनी लाइफ को आसानी से घर बैठे ही बदल पाएंगे। तो इस video को बहुत ही ध्यान से देखना है। पांचों टेक्निक्स जो मैं बताऊंगी वो बहुत ही आसान है। self hypnosis की बहुत सारी टेक्निक्स हैं, लेकिन मैं वो छांट कर पांच टेक्निक आपको बताने वाली हूँ जो बहुत ही आसान है और कोई भी उन्हें आसानी से फॉलो कर सकता है। तो समझिए self hypnosis के बारे में पहले, यानी कि खुद को सम्मोहित करना। सम्मोहन एक ऐसी अवस्था होती है मन की जहाँ पर आपका अवचेतन मन अपनी अनंत शक्तियों से आपके जीवन को बदलने के लिए तैयार हो जाता है। आपका एक चेतन मन है और एक अवचेतन मन है। चेतन मन को बिजी कर कर उसको पीछे कर देना और अवचेतन मन को फ्री कर कर आगे कर लेना, यही हम हिप्नोसिस में करते हैं। अगर कोई थेरेपिस्ट आपको हिप्नोटाइज कर रहा है तो वो जो भी इंडक्शन यूज़ कर रहे हैं, जिस तरीके से डीपनर यूज़ कर रहे हैं, वो खुद आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपकी सजेस्टिबिलिटी को देखते हुए कि आपका माइंड डायरेक्ट सजेशन लेता है, आपका माइंड इनडायरेक्ट सजेशन लेता है, उस हिसाब से टेक्निक्स को यूज़ करते हैं और फिर उसके बाद हीलिंग प्रोसेस करते हैं। लेकिन जब आप घर पर कर रहे हैं तो वो सारी टेक्निक बहुत सिंपल होनी चाहिए, तभी आप कर पाएंगे, क्योंकि आप करने वाले यानी कि कमांड देने वाले और रिसीव करने वाले दोनों आप ही हैं। तो इसलिए self hypnosis की टेक्निक्स जो होती है वो बहुत ही सिंपल होती हैं। तो चलिए पहली टेक्निक के बारे में हम बात करेंगे। पहली टेक्निक है आपकी गेजिंग टेक्निक। गेजिंग यानी कि किसी चीज़ पर, किसी बिंदु पर ध्यान लगाना, गेज करना, यानी कि लगातार टकटकी लगाकर देखना अनब्लिंकिंग आईज से। तो आप क्या कर सकते हैं, आप किसी भी एक पॉइंट पर ध्यान लगा सकते हैं। बहुत अच्छा रहेगा कि वॉल पर आप एक चार्ट पर एक डॉट बना लें या एक बिंदी चिपका लें और बस आप वहाँ पर उसे तकरीबन तीन फुट की दूरी पर बैठ जाएं और आप वो जो डॉट बनाया आपने या बिंदी चिपकाई है उस पर लगातार गेज करें और मन में ये थॉट रखें कि जैसे जैसे आप उस बिंदु को देखते जा रहे हैं आपकी आंखें बोझल हो रही हैं और आप देखेंगे भी आपकी आईज़ वाटरी हो जाएंगी, आपकी आईज़ ना भारी हो जाएंगी, हल्की हल्की सी उसमें चमक सी होने लग जाएगी और फिर आपको आंखें खुली रखना बहुत मुश्किल लगेगा। और फिर आप अपनी धीरे से आंखें बंद करते हुए इस थॉट को अंदर लें कि मेरी बॉडी एंड माइंड एकदम रिलैक्स हो रहे हैं।
रिलैक्स रिलैक्स, रिपीटेडली अपने आप को ये सजेशन दे, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। आप अपने बॉडी पार्ट्स पर भी इंटेंट क्रिएट कर सकते हैं रिलैक्स रिलैक्स बोलते हुए। अब जब आप बार बार अपने आप को 10-15 बार ऐसी रिलैक्स रिलैक्स बोलेंगे तो अब आपकी बॉडी जो कि इंस्ट्रक्टिव लिसनिंग करती है वो उस रिलैक्स सजेशन के हिसाब से रिएक्ट करना स्टार्ट कर देगी। आंखों को पहले ही आपने गेज कर कर थका दिया है तो वहाँ पर बॉडी एंड माइंड की जो एक कंडीशन बनेगी ट्रांस, वो एक हिप्नोटिक कंडीशन बन जाएगी, यानी कि जहाँ पर आपका सबकॉन्शियस माइंड उन सजेशंस को लेने के लिए तैयार हो जाएगा। अब आपको पहले से ही अपनी रिक्वायरमेंट पता है कि आपको अपने अंदर क्या चेंजेस चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल आपको सोशल गैदरिंग में लोगों के बीच में बोलने का कॉन्फिडेंस चाहिए तो आप उसके लिए एक सजेशन लिख लें। आपने अपनी एंग्जाइटी से रिलीफ चाहिए तो आप उसके लिए कि काम कैसे रह सकते हैं उसके लिए सजेशन लिख लें। इस तरह से अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप अपना सजेशन जो आपने पहले से ही आपको पता है कि आप क्या चेंज करना चाहते हैं, अपने अवचेतन मन में क्या डालना चाहते हैं, उसको आप रिपीट करें। कोशिश करें उसे कम से कम 21 टाइम्स रिपीट करें, क्योंकि रिपीटेशन भी आपके सेल्फ हिप्नोसिस को और ज़्यादा डीप कर देगा। क्योंकि जब हमारा माइंड किसी भी चीज़ को रिपीट करता है तो वहाँ पर कॉन्शियस माइंड की ज़रूरत ख़त्म होने लगती है और सबकॉन्शियस ही वो अपने आप होने लगता है। तो ये आपकी हिप्नोसिस को और डीप कर देगा। तो उसको रिपीट करें और फिर रिपीट करने के साथ साथ उस पर एक्ट करते हुए भी देखें, मतलब उसको देखें इमेजिनेशन में नए सजेशन के अकॉर्डिंग बिहेवियर करते हुए। तो इससे आप ना घर बैठे ही अपने आप को हिप्नोटाइज कर सकते हैं। तो एक तो ये गेजिंग टेक्निक हो गई। दूसरी टेक्निक है रिवर्स काउंटिंग की। रिवर्स काउंटिंग, आप एक नंबर, हाईएस्ट नंबर डिसाइड कर सकते हैं। जैसे आपने 100 ले लिया या 500 ले लिया, कोई भी एक नंबर ऐसे ले लिया आपने, और फिर उसके बाद आप उसे ऐसे 2 के गैप से, 3 के गैप से या कई बार 1 के गैप से भी आप इसको इस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप रिवर्स काउंटिंग करेंगे तो आपको बहुत स्लो करनी है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने 100 से करा दो, आप अपनी आंखें बंद करके करेंगे इसको तो बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन और भी मिलेगा। और माइंड में एक थॉट रखिए कि जैसे एक एक काउंट ड्रॉप हो रहा है, आपकी body and mind deeply relax हो रहे हैं और आप डीप हिप्नोसिस स्टेट में जा रहे हैं। ये एक थॉट या इंटेंट माइंड में रखेंगे। तो कैसे करेंगे इसको? 100, 99, 98, और आपकी जो वॉइस है वो भी धीरे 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 स्लो होती जाएगी। तो जब आपकी वॉइस धीरे धीरे स्लो होती चली जाएगी और आप रिवर्स काउंटिंग करेंगे एक गैप के साथ, इस तरीके से अगर आपने 1 1 के गैप से किया या 2 2 के, किसी भी गैप से किया और इंटेंट आपने वही रखा है कि हर काउंट के ड्रॉप होने के बाद आपकी बॉडी माइंड रिलैक्स हो रही है और आप हिप्नोटिक स्टेट में जा रहे हैं, तो आप देखेंगे कि कुछ टाइम बाद ही आप लड़खड़ाने लगेंगे, कन्फ्यूजन सा क्रिएट होगा, आपको लगेगा कि आप 87 पे थे या 84 पे थे या कुछ है, और आपको एक बॉडी की तरफ से, माइंड की तरफ से एक क्लू मिलेगा जिसमें आप इस तरीके से हल्का सा झूमने लगेंगे। तो यही वो एक ट्रांस वाली स्टेट है।
और इसी में आप अपना वो सजेशन जो आपको ऑलरेडी पता है वो रिपीट करेंगे। फिर सेम तरीके से उसे आप इमेजिन, अपनी इमेजिनेशन में एक्ट करते हुए देखेंगे अपने सजेशन पर। तो इस तरीके से भी आप अपने आप को हिप्नोटाइज कर सकते हैं। जो तीसरी टेक्निक है वो है चैंटिंग टेक्निक। जब आप किसी भी एक मंत्र को, चाहे एक छोटे से शब्द आप ओम को अगर आप रिपीटेडली कोई रोजरी माला लेकर अपने हाथ में ना इसको बार बार रिपीट करेंगे, सेम आंखें बंद करके करेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा, और उसे लंबा करके ओम ओम, और मन में वही इंटेंट रखना है कि हर बार रिपीटेशन से आपकी बॉडी एंड माइंड और ज़्यादा रिलैक्स हो रहे हैं, और ज़्यादा रिलैक्स हो रहे हैं। आप इस तरीके से भी अपने आप के अंदर इंटेंट रख सकते हैं कि जैसे ही आप एक एक माला का दाना आगे बढ़ा रहे हैं तो आपके फिंगर टिप्स से वो रिलैक्सेशन और ज़्यादा इंड्यूस हो रहा है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। सपोज़ करो आपके पास माला नहीं है तो आप अपनी फिंगर्स पर भी काउंट कर सकते हैं ना, इससे ये यहाँ पर नाइन और ट्वेल्व, सो हम जब करेंगे ट्वेल्व नाइन ज़ा वन ज़ीरो एट, एक पूरी माला के बराबर हो जाता है। तो इसमें भी हम ऐसे फिंगर्स पर भी काउंट कर सकते हैं, ओम ओम, इस तरीके से हम काउंट कर सकते हैं। लेकिन स्लो और थोड़ा आपकी वॉइस जितनी ज़्यादा सूदिंग होगी उतना ज़्यादा इफ़ेक्ट और ज़्यादा आएगा इसका। और आप देखेंगे कि आप बीच-बीच में लॉस्ट होना शुरू हो गए हैं। तो जब आप लॉस्ट होना शुरू हो जाते हैं वही एक स्टेट आती है जिसमें कि आप जो है ना उस ट्रांस स्टेट में जाने लगते हैं। फिर सेम उसी के बाद वही अपना सजेशन देना है आपको और उसके बाद अपनी इमेजिनेशन में वो सब एक्सपोजर करना है आपको, तो वो आपके अंदर पूरी तरीके से फिट हो जाएगा। चौथी जो टेक्निक है उसमें आप क्या करें, आप ऐसे अपने आप को सजेशन दें कि वन पे मुझे आंखें खोलनी है, टू पे आंखें बंद करनी है, वन पे आंखें खोलनी है, टू पे आंखें बंद करनी है, वन पर, टू पर, इस तरीके से आप करें। आप देखेंगे जब इस टेक्निक का आप इस्तेमाल करेंगे कि वन पे आंखें खोलनी है, टू पर आंखें बंद करनी है, इस तरीके से, और रैंडमली भी शुरुआत में ऐसी करें one two one two one two one two. अब देखेंगे कि कुछ ही टाइम के बाद आप ना गड़बड़ करने लगेंगे, पता चला वन पर खोलनी थी तो वन पर बंद हो गई हैं, तो इस तरीके से अपने आप होने लगेगा जैसे ही आप इसे थोड़ी देर रिपीट करते हैं। तो वही जो कन्फ्यूजन की स्टेट बनेगी आपकी, वहीं पर आप अपने थर्ड आई पर इस तरीके से अपने फिंगर को लगा दें। जब आप देखें कि आप गलती करना शुरू कर गए हैं तब यहाँ पर डीप स्लीप इस तरीके से आप बोलते हैं, तो वहाँ पर आप वो सेल्फ हिप्नोसिस की एक ट्रांस स्टेट में पहुँच गए हैं। अगेन अपना सजेशन दीजिए और फिर अपनी इमेजिनेशन में एक्सपोजर कीजिए कि वो आपकी रियलिटी बन गई है। इस तरीके से आप कर सकते हैं। फिफ्थ जो टेक्निक है वो है ब्रीदिंग टेक्निक। अब ये ब्रीदिंग टेक्निक ना आपके मूड के हिसाब से हो सकती है। सपोज़ कीजिए आप अभी बॉडी में कुछ कहीं पर रिलैक्स फील नहीं कर रहे हैं ना, माइंड में थोड़ा डिस्टर्बेंस है, तो आप एक वर्ड यूज़ कर सकते हैं रिलैक्सेशन। सपोज़ कीजिए कि आप ना बहुत वीक महसूस कर रहे हैं, तो आप एक वर्ड यूज़ कर सकते हैं पावर। सपोज़ कीजिए आप गुस्से में हैं तो आप वर्ड यूज़ कर सकते हैं काम।
तो या पीस, कुछ भी इस तरीके का वर्ड यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपकी उस टाइम की प्रेजेंट स्टेट कैसी है उस पर डिपेंड करेगा कि आप कौन सा एक पावरफुल वर्ड यूज़ कर रहे हैं अपने लिए। तो आपको क्या करना है, आराम से आप बैठ जाएं पालथी मारकर और कोमलता से अपनी आंखों को बंद करेंगे और अपना ध्यान आप अपनी सांसों पर लेकर जाएंगे। और हर सांस को लेते वक्त जब आप ध्यान करेंगे कि सांस आपके पेट से आ रही है, पेट फूल रहा है, और आप जब सांस छोड़ेंगे तो सांस लेते वक्त भी आप अपने आप को बोलेंगे, अगर आप रिलैक्सेशन बढ़ाना चाहते हैं तो रिलैक्स, फिर सांस छोड़ेंगे फिर भी रिलैक्स, फिर सांस लें छोड़ें। इसी तरीके से आप ग्यारह इक्कीस सांसें लेने का एक वो बनाएं। आप देखेंगे कि जब आप बहुत धीरे धीरे से लंबी और गहरी सांस लेंगे और रिलैक्स रिलैक्स बार बार कहेंगे, या फिर अगर आपको पावर चाहिए आप पावर पावर कहेंगे, या आपको गुस्सा आ रहा है आपको शांति चाहिए तो आप पीस कहेंगे, इस तरीके से कामनेस कहेंगे, कुछ भी। तो आप देखेंगे आपकी बॉडी इंस्ट्रक्टिव लिसनिंग करती है, तो वो आपके रिपीटेड कमांड पर रिएक्ट करना स्टार्ट कर देगी और आप सबकॉन्शियस की उस स्टेट में पहुंच जाएंगे जहां पर आप अपने आप को जो भी सजेशन देंगे वो बहुत ही आसानी से एक्सेप्ट हो जाएगा। एंड then उसके बाद आप अपने आप को उस तरीके से बिहेवियर करता हुआ देखें। तो ये मैंने आपको पांच टेक्निक बताई जिससे आप अपने आप को खुद घर बैठे हिप्नोटाइज़ कर सकते हैं और अपने आप को हीलिंग सजेशन दे सकते हैं और मेंटल एक्सपोजर कर सकते हैं। चाहे आपको ओसीडी हो, एंग्जाइटी हो, आप अपने रिलेशनशिप को अच्छा करना चाहते हैं, आप अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाना चाहते हैं, आप कुछ भी करना चाहते हैं, आपका कोई भी पर्पस है, ये पांचों टेक्निक्स आपको हेल्प करेंगी सेल्फ हिप्नोसिस स्टेट में जाने के लिए। और वहाँ पर आप जो भी सजेशन अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से देंगे और जब उस पर एक्ट करता हुआ देखेंगे तब आपके लिए वो बहुत ज़्यादा काम करेगा। अब बात ये आती है कि आप अपने लिए सजेशन कैसे लिखें। तो सजेशन को लिखते वक्त भी कुछ आपको खास ध्यान रखना है। सजेशन स्पेसिफिक आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से होना चाहिए, वो जनरल नहीं होना चाहिए। अगर वो जनरल सजेशन होगा तो वहाँ पर वो आपके लिए उतना काम नहीं करेगा, क्योंकि अगर आप कोई भी ऐसी पॉजिटिव अफर्मेशन इंटरनेट से उठाकर दे देंगे तो वो ज़रूरी नहीं है आपके लिए उतना इफेक्टिवली काम करे जितना आपकी खुद की जो पर्सनल रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से सजेशन लिखिए। सजेशन हमेशा आपको प्रेजेंट टेंस में लिखना है। सजेशन आपको हमेशा पॉजिटिव उसमें लिखना है, अफर्मेशन में, अफर्मेटिव वे में। अब जैसे मान लीजिए कि किसी को पैनिक होता है तो अब मैं पैनिक नहीं करूँगी, ये गलत सजेशन हो गया, क्योंकि इसमें नहीं का भी इस्तेमाल हो गया है और करूँगी फ्यूचर का भी हो गया है। तो अब पैनिक का ऑपोजिट क्या है? पैनिक का अपोजिट है आप काम रिलैक्स रहते हैं। तो आपको क्या सजेशन लिखना है? मैं अब काम रहती हूँ, मैं रिलैक्स रहती हूँ। इस तरीके के सजेशन, रहती हूँ प्रेजेंट में, मैं एक काम पर्सन हूँ, ये सब क्या है प्रेजेंट में और पॉजिटिव जो आपको चाहिए। तो ध्यान में रखिए आपको क्या चाहिए।
वो लिखना है। जो चाहिए नहीं, जो छोड़ना है, उसको बोलते रहते हैं लोग। और फिर वैसे ही आप उस स्टेट में जहाँ पर सबकॉन्शियस ज़्यादा रिसेप्टिव है, बिल्कुल एक स्पॉन्ज की तरह कि कुछ भी सोख लेगा, आप उसी में गलत सजेशन दे देंगे और फिर आपको लगेगा अरे कोई भी प्रोसेस से कुछ नहीं होता। नहीं, वहाँ पर प्रोसेस की गलती नहीं है, वहाँ पर आपके सजेशन देने में गलती हो जाएगी। तो आपको समझना है कि सजेशन आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से पॉजिटिव सेंस में, प्रेजेंट टेंस में होना चाहिए। सिंपल और शॉर्ट आप सजेशन दें, क्योंकि आप खुद को हिप्नोटाइज करें। लेकिन जब कोई थेरेपिस्ट आपको करता है तो उनका हीलिंग करने का प्रोसेस बहुत ही अलग होता है, क्योंकि आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, आपके माइंड की सजेस्टिबिलिटी के हिसाब से वो सजेशंस मल्टीपल लिखते हैं और वो आपको गाइडेड एक्सपोजर कराते हैं। लेकिन क्योंकि आप खुद कर रहे हैं तो खुद कर रहे हैं तो जितना सिंपल सजेशन लिखेंगे उतना आपके लिए इफेक्टिव रहेगा। लेकिन वही अगर थेरेपिस्ट दे रहा है तो वहाँ पर वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सजेशन भी देगा, तो वहाँ पर वो एक्सेप्ट करवा दिया जाएगा। तो वहाँ पर self hypnosis की वजह से जो घर पे आप करेंगे बहुत सिंपल, शॉर्ट और आपका प्रेजेंट टेंस में, पॉजिटिव सेंस में सजेशन लिखना है। और हर सजेशन को कोशिश करें इक्कीस बार रिपीट करें और सबकॉन्शियस के रूल को ध्यान में रखें। सबकॉन्शियस को शब्द, तस्वीरें और एहसास चाहिए होता है। तो आपके शब्द बिल्कुल क्लियर आपने लिख लिए हैं। अब आपने सजेशन हो सकता है आपने फ़ोन में लिखा हो, सजेशन हो सकता है आपने पेपर पे लिखा हो, तो अब आपकी आंखें बंद हैं, आप तो उस स्टेट में क्या करेंगे? तो यानी कि पहले ही सजेशन को लिखकर उसको याद कर लेना है। अब जितना शॉर्ट सिंपल होगा तो आसानी से याद हो जाएगा। और फिर उसको ही, और लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जिस भी लैंग्वेज में फ्लुएंट है उसमें ही आपको सजेशन को रिपीट करना है। पता चला आपने इंग्लिश में लिख लिया और आप इंग्लिश में इतना कंफर्टेबल नहीं है, आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं तो आपको हिंदी में ही देना है। आपकी लोकल लैंग्वेज है कोई, उसमें आपको देना है। तो जो आपकी लोकल लैंग्वेज, जो आपकी मदर टंग है, जो ज़बान पे बिल्कुल चढ़ी हुई है आपके, उसमें ही आपको सजेशन देना है, उसमें बहुत ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है। तो सजेशन कभी भी ऐसे नहीं है कि उस स्टेट से फिर आप आंखें खोल के पेपर देखें और फिर पढ़ें, नहीं, आपको सजेशन खुद देना है। तो जब आप वो सजेशन खुद देंगे, इस तरीके से रिपीट करेंगे और उसमें तस्वीरें भी जोड़ देंगे और एहसास भी, मतलब जो आप सजेशन दे रहे हैं, आप बोल रहे हैं अपने आप को मैं काम पर्सन हूँ, तो उस कामनेस को कहीं ना कहीं अपनी बॉडी में फिक्स कर लीजिए। मे बी आप अपने सीने में कर सकते हैं, उसे अपने शोल्डर्स में कर सकते हैं, अपने पेट में कर सकते हैं, आप कहीं पर भी कर लीजिए उसे। आप उसे, उस फीलिंग को एक प्लेस दीजिए। जब आप उस फीलिंग को प्लेस देंगे तो वहाँ पर सबकॉन्शियस उसको बहुत जल्दी एक्सेप्ट कर लेगा। और इसी तरीके से इमेजिनेशन, जो मैं मेंटल एक्सपोजर की बात कर रही हूँ, जब आप देखें कि आपने अपने आप को बोला कि आप काम हैं, पीसफुल हैं या आपने कंट्रोल में हैं, सो, जैसे कोई मान लीजिए ओसीडी सफरर है, उसने बोला कि मुझे एक बार में ही हाथ धोकर सेटिस्फैक्शन मिल जाता है, तो वहाँ पर वो अपने आप को देखे कि क्विकली उसने एक ही बार में हाथ धोया और उसको बिल्कुल सेटिस्फैक्शन की फीलिंग आ रही है कि मेरे हाथ साफ हो गए। मतलब जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, आपने अपने पार्टनर के लिए बोला कि मेरे पार्टनर से मेरा बॉन्ड बहुत ज़्यादा अच्छा है, हम एक दूसरे के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं। तो आप देखिए अपने पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हुए, आप देखिए कि आप उनके साथ हंस रहे हैं, कुछ भी शेयर कर रहे हैं, आपका बॉन्ड उनके साथ अच्छा है। तो जब आप शब्द, तस्वीर और एहसासों को मिला देंगे उस स्टेट में, तो आपका सबकॉन्शियस माइंड उसको एक्सेप्ट कर लेगा, क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड के लिए इमेजिनेशन और रियलिटी में जो आप कर रहे हैं बाहर की दुनिया में, वो एक ही बात होती है। सबकॉन्शियस दोनों को एक ही कंसिडर करता है, इसलिए वो हिप्नोटिक स्टेट के चेंजेस को भी एक्सेप्ट कर लेता है। केवल उन लोगों के चेंजेस एक्सेप्ट नहीं होते हैं जिनको या तो इस प्रोसेस पर भरोसा नहीं होता, कम भरोसा होता है, ऐसा से क्या होगा, या फिर जो लोग बहुत ही ज़्यादा अपनी हर चीज़ में लॉजिक से इन प्रोसेस को काटना चाहते हैं, तो वो भी वही बात होगी कि उनको उस पर भरोसा नहीं होता, या उनको इस बात पे ये, ये होता है कि एकदम से कैसे हो सकता है, बड़ा लंबा समय लगना है, या फिर बहुत ही ज़्यादा एकदम जादू चाहते हैं कि एक ही दिन में एक ही बार में ऐसे आंख बंद करी और ऐसे हो गया। मतलब इनमें से किसी भी तरीके का कोई भी अगर आपका माइंडसेट है तो आपके लिए कोई भी प्रोसेस बहुत अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। तो आपको ये समझना है कि पूरे विश्वास से आपको करना है। तो याद रखेंगे सजेशन कैसे लिखना है, और ये भी याद रखेंगे मेंटल एक्सपोजर कैसे करना है, और उस स्टेट में पहुंचाने की मैंने आपको जो पांच टेक्निक बताई हैं उनका इस्तेमाल करेंगे। पांचों में से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बदल बदल कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा कि आपको घर बैठे ही कैसे मदद करनी है। माय डियर वंस, मेरी हर संभव कोशिश है कि मैं आपकी मदद कर पाऊँ और आप घर बैठे ही पूरी तरीके से ठीक हो जाएं। आप भी मेरा इस मिशन में साथ दे रहे हैं, उसके लिए मैं बहुत बहुत ग्रेटफुल हूँ। आप इस video को भी बहुत लोगों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि आप जानते हैं आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी बदल सकता है। जब हम साथ मिलकर कोई अच्छा नेक काम करते हैं तो फिर समाज में बहुत बड़ा बदलाव आता है। आप जानते हैं कि मानसिक समस्याएं कितनी तेज़ी से फैल रही हैं और लोग अब अवेयर होते जा रहे हैं, बिना दवाई के ठीक होना चाहते हैं और बिना दवाई के ठीक होना संभव है, क्योंकि आपको अपने अवचेतन मन को क्या सजेशन देना है और किस तरीके से आप अपना जीवन बदल सकते हैं ये आपको पता चल गया है। लेकिन ये बात और लोगों को भी पता चलनी चाहिए ताकि लोगों का विश्वास बढ़े और वो घर बैठे ही बिना किसी दवाई के आसानी से ठीक हो जाए। आप कमेंट कर कर मुझे भी अपना प्यार दीजिएगा। जब आपके कमेंट्स मुझे मिलते हैं तो मुझे बेहद खुशी होती है। और हाँ, साथ के साथ आपको एक्सरसाइज ज़रूर करनी है तो Dr Kashika Jain app ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। उसमें नए नए मेडिटेशंस, अफर्मेशंस ऐड होते जा रहे हैं और आप उसमें मेडिटेशन, अफर्मेशन, breathing exercises कर कर अपने आप को फिजिकली, मेंटली, इमोशनली एकदम फिट रखिए। All the best.